इस रिले में अगर प्रॉब्लम आ जाते हैं तो एक साथ में वो कई पेपर को लिफ्ट करना शुरू कर देता है।
हेलो फ्रेंड्स, Printer repairing सीखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।
हेलो फ्रेंड्स, तो अब यूट्यूब चैनल में आपको स्वागत है। तो देखिए, मैं नई वीडियो के साथ मैं आपके पास आया हूँ। उस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि प्रिंटर्स में क्या प्रॉब्लम्स आ रहे हैं और उस प्रॉब्लम को कैसे हमें सॉल्व करना है। तो पहले हम प्रिंटर्स के मॉडल नंबर के बारे में देखेंगे और किस कंपनी का वो प्रिंटर है वो भी मैं आपको बताऊंगा, उसे दिखाऊंगा भी। एचपी कंपनी का प्रिंटर है, एचपी लेजर जेट ग्यारह छत्तीस कंपनी का मॉडल नंबर है ग्यारह छत्तीस। उस प्रिंटर में 88 नंबर कार्टेज यूज होता है और उस प्रिंटर में क्या प्रॉब्लम आ रहा है जो मैं सिस्टम से कमांड दे के दिखाऊंगा कि प्रॉब्लम्स क्या आ रहे हैं। इस समय हमारा प्रिंटर देखिएगा कि रेडी है ऑलरेडी, तो हम उस प्रिंटर में अब कमांड देने जा रहे हैं। कमांड देने के बाद उस प्रिंटर में क्या होता है वो भी आप हम अभी देखेंगे। सीधे सबसे पहले हम चलते हैं डेस्कटॉप पर आते हैं, कंट्रोल पैनल में जाएंगे। कंट्रोल पैनल पर मैंने क्लिक किया, हार्डवेयर एंड साउंड ऑप्शन है, हार्डवेयर एंड साउंड ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर प्रिंटर डिवाइस एंड प्रिंटर्स के ऊपर क्लिक करेंगे। आप एचपी का जो प्रोफेशनल प्रिंटर है उस प्रिंटर को हम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है प्रिंटर प्रॉपर्टीज, प्रिंटर प्रॉपर्टीज के ऊपर आएंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा प्रिंट टेस्ट पेज। देखिए हमारा प्रिंटर में अब कमांड पेपर पिकअप हुआ, लेकिन देखिए एक पेपर प्रिंट होने पिकअप होने के बाद कई पेपर को पिकअप करने लगता है एक साथ में। और देखिए ये पेपर जाम हो गया होगा, यहाँ पर देखिए ये पेपर जाम है। तो अब इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे वो भी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं दिखाऊंगा। और ये प्रॉब्लम जो आपके सामने आ रहे हैं ये हार्डवेयर से रिलेटेड फॉल्ट्स है, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड फॉल्ट्स नहीं है। तो इस कंडीशन में हमें क्या करना होगा, प्रिंटर का थोड़ा सा ओपन करना होगा और ओपन करने के बाद कुछ ऐसा सेक्शन है जिसे हमें चेक करना होगा। तो चले हम अब प्रिंटर को स्टार्ट करते हैं, किस तरीके से हम ओपन करते हैं, ओपन करने का भी प्रोसेस हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले प्रिंटर में पावर ऑफ करेंगे कि पावर केबल और यूएसबी केबल दोनों केबल को हम डिस्कनेक्ट कर लेंगे। जो देख रहे हैं आप, दोनों केबल केबल को हमने डिस्कनेक्ट कर लिया। डिस्कनेक्ट करने के बाद हमारा सिस्टम पावर ऑफ हो गया है। अब हम यहाँ पर प्रिंटर को ओपन करने जाएंगे तो एक ही स्क्रू यहाँ पर लगे हुए देख रहे हैं, इस स्क्रू को हम ओपन कर लिए। उसी तरीके से इस साइड में भी है।
अब इसके बाद में दोनों साइड के जो कवर है, इस कवर को हम ओपन करेंगे। देखिए यहाँ से हमने इसे कवर को ओपन किया। ओपन करने के बाद फिर ये और इसके नीचे भी लॉक लगे होते हैं, ओपन कर लिए। ओपन करने के बाद एक यहाँ पर भी लॉक है और देखिए ये कवर हमारा ओपन हो गया जी। और देखिए हमें इसमें चेक क्या करना है वो भी मैं दिखाने जा रहा हूँ। यहाँ पर एक रिले लगा हुआ है, इस रिले में अगर प्रॉब्लम आ जाते हैं तो एक साथ में वो कई पेपर को लिफ्ट करना शुरू कर देता है। देखिए ये रिले हमारा है, इस रिले को हम ओपन करने जा रहे हैं। अब रिले में आपको कुछ नहीं करना है। देखिए पहले हम इसे बाहर निकाल लेते हैं, खोल लेते हैं अच्छे से। देखिए ये क्या हो रहा है कि ये चिपक जा रहा है। तो इस कंडीशन में कभी भी क्या करना है, पहले सबसे पहले टिश्यू पेपर लेना है, नहीं तो क्या करते हैं सेलो टेप जो होता है उस टेप को हम इसके पॉइंट के ऊपर चिपका देंगे तो भी आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। कोई ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, सेलो टेप भी चिपका देते हैं, लेकिन हम जुगाड़ करने से कोई फ़ायदा नहीं है, हम इसको परमानेंट solution दे देते हैं। और देखिए अब हमारा ये पॉइंट जो चिपक रहा था पहले, अब ये नहीं चिपकेगा। देखिए ये चिपक रहा है। और अब ये इसके नीचे जो स्प्रिंग लगा होता है उस स्प्रिंग को भी हम यहाँ पर लगा देंगे, तो देख रहे हैं। और देखिए ये दोनों पॉइंट को टच करके भी देखेंगे, देख रहे हैं ना कि प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं। अब टच चिपक रहा है, नहीं चिपक रहा है। अब उसी तरीके से जिस तरीके से हमने स्क्रू को ओपन किया है उसी तरीके से यहाँ पर क्या करेंगे, इस रिले को दोबारा फिर फिट कर लेते हैं। थोड़ा सा इसे हम ऊपर उठा लेते हैं और रिले को ऑप्शन तो हमें पता ही कैसे लगा हुआ था रिले।
अब हम दोबारा Printer को क्या करने जा रहे हैं, पावर ऑन करने जा रहे हैं। कनेक्ट कर दिया, सिस्टम स्टार्ट भी हो गया। अभी हमारा Printer रेडी हो जाएगा। जैसे ही इस कंट्रोल पैनल पर वन लिखा हुआ आ जाएगा, समझिए कि आपका Printer रेडी हो चुका है। तो देखिए अभी इनिशियलाइज हो रहा है, अभी स्कैनर में देखिए मूवमेंट हो रहा है ऊपर में। यहाँ पर कुछ टाइम माने वेट करना पड़ता है हमें। हम कमांड दे देते हैं आप, क्योंकि हमें देखना है क्या पहले की तरह ही अभी भी पेपर एक साथ में दो या तीन या चार पेपर पिकअप हो रहा है या सिंगल पेज हो रहा है। देखिए सिंगल पेज बिल्कुल निकल चुका है, लेकिन दूसरा पेपर अभी नहीं आया यहाँ पर।